आज की कविता है Aao Milkar Bachaye. कविता को समझने से पहले शीर्षक समझना बहुत ज़रूरी है और शीर्षक कहता है Aao Milkar Bachaye. आओ, यहाँ पर कवित्री जब लिखती हैं शीर्षक में तो इसका मतलब है हम सबको मिलकर ये कोशिश करनी होगी कि हम अपने पर्यावरण को सुरक्षित रख सकें और उसकी रक्षा कर सकें, मिलकर बचाएं। किसको बचाएं? यहाँ पर बचाने की बात जो है पर्यावरण को कर बचाने की बात की जा रही है। आप सभी देखते हैं, आप कई बार जो है एसेज लिखते हैं कि पर्यावरण की सुरक्षा से संबंधित तो और पॉल्यूशन से संबंधित, तो ये सारी चीज़ें जो हैं आप पढ़ते हैं तो ये यहाँ पर आप कनेक्ट कर पाएंगे कि किस तरीके से हमारा पर्यावरण जो है वो दूषित हो रहा है, लोग पेड़ काट रहे हैं और हमारे जंगल जो है वो ख़त्म होते जा रहे हैं, जिसका दुष्प्रभाव जो है हमें झेलना पड़ रहा है। तो उन दुष्प्रभावों को देखते हुए और उनकी फिक्र करते हुए जो है निर्मला पुतुल जी कहती हैं Aao Milkar Bachaye. तो कविता जो है और जो आपको जानकारी देती है, किस विषय में जानकारी देती है, हमें किस बारे में जो है यहाँ पर सचेत करती है, हमें अपने पर्यावरण को किस तरीके से उसको दुष्प्रभावों से, उसको पॉल्यूशन से हमें सुरक्षित रखना है, उसकी आ, हमारा जो पर्यावरण है वो किस तरीके से ज़रूरी है हमारे लिए, इन सब की एक कोशिश में उनका ये लेख है। तो कविता को पढ़ते हैं और समझते हैं। अपनी बस्तियों को नंगी होने से शहर की आबो हवा से बचाएं, उसे बचाए डूबने से पूरी की पूरी बस्ती को हड़िया में। अपने चेहरे पर संथाल परगना की माटी का रंग, भाषा में झारखंडीपन। तो कवि कवित्री जो है वो ये बता रही हैं कि जब हमने कवित्री का जीवन परिचय पढ़ा तो उनका जो मेन कंसर्न है वो क्या है। वो ये चाहती हैं कि लोग शहरीकरण में थोड़े से फ़ायदे के लिए ना फंसें और अपनी संस्कृति को ना छोड़ें, अपनी संस्कृति को बचाना चाहती हूँ। आदिवासी समाज जो है वो किस तरीके से शहरीकरण में फंसता जा रहा है, तो अपने आदिवासी समाज की की सुरक्षा के लिए वो किस तरीके से पर्यावरण से और प्रकृति से जुड़े व्यक्ति हैं, लोग हैं और कड़ी मेहनत करने वाले लोग हैं, सादा लोग हैं और भोले लोग हैं, तो वो चीज़ बनी रहे। इसी कोशिश में कवित्री जो है वो ये समझाने की कोशिश करें कि अपनी बस्तियों को नंगी होने से शहर की आबो हवा से बचाएं। नंगी होने से मतलब कि जिस तरीके से जो प्रकृति है हमारी वो इसके नुकसान झेल रही है शहरीकरण के प्रभाव से, उसको बचाना होगा हमको। अब यहाँ पर इसके कई तरीके से अर्थ लिए जा सकते हैं। एक तो लोग किस तरीके से आ, पेड़ काट रहे हैं, जंगल ख़त्म हो रहे हैं और जंगल ख़त्म होने की वजह से और पेड़ ख़त्म होने की वजह से, पेड़ ख़त्म होने की वजह से जंगल समाप्त हो रहे हैं और जंगल समाप्त होने की वजह से इस तरीके का जो समाज है, आदिवासी जो समाज है, जो उसकी संस्कृति है वो ख़त्म हो रही है, नष्ट हो रही है, विलुप्त हो रही है। तो और साथ ही पेड़ पौधों के जाने से, जंगल खत्म होने से जो हमारी प्रकृति है वो किस तरीके से हमें उसके नुकसान झेलने पड़ रहे, इसको तो लोग नहीं देख पा रहे हैं, लेकिन इसके जो नुकसान हैं वो हमें मिलते जा रहे हैं। तो अपनी बस्तियों को नंगी होने से, शहर की आबो हवा से और शहर के दुष्प्रभाव से, शहर का प्रभाव जो पड़ रहा है उससे हमें बचाना होगा। बचाएं डूबने से पूरी की पूरी बस्ती को हड़िया में, और हड़िया में डूबने से पूरी ये बस्ती जो है इसको बचाना होगा, पूरी की पूरी बस्ती को हमें बचाना होगा। अब बस्ती जो है यहाँ पर वो अपने आदिवासी समाज या संथाली समाज के लिए बोल रही हैं, वो उसको बचाना चाहती हैं, उसकी संस्कृति को बचाना चाहती हैं और वहाँ के जो मेहनत कश लोग हैं किस तरीके से वहाँ शहरों में मिलने वाले लाभ को देखकर अपने इस संस्कृति का त्याग करके वो शहरीकरण में फंस रही है और शहरों में जाकर बस रही है और विस्थापन कर रही है। तो लेखिका जो है, कवित्री जो है, वो बताना चाहती हैं कि हमें लोगों को ये शिक्षित करना है, समझाना है, बताना है कि हम जिस जगह से जुड़े हैं, जिस संस्कृति से जुड़े हैं और जिस प्रभाव में रह रहे हैं वो बहुत मूल्यवान है, हमें उसे नहीं छोड़ना चाहिए थोड़े से लाभ के लिए। आप देखते हैं शहरों में लोग दिन रात पैसा कमाने के लिए इतनी भागदौड़ करते हैं, लेकिन उनको सुकून कहाँ मिलता है? पहाड़ों में आकर, प्रकृति में आकर, और वो अपने इस सुकून को दे पाने के लिए ही जो है इतनी दूर दूर तक यात्राएं करते हैं और थोड़े ही दिनों के लिए खुशी पाकर वापस उन्हीं कामों में लग जाते हैं। लेकिन हमारा जो समाज है, हमारी जो संस्कृति ही है, वो इन्हीं से जुड़ी हुई है, तो हमें इसे जीवित रखना हमारी जिम्मेदारी है। तो कवित्री यही बोल रही कि अपनी बस्तियों को नंगी होने से और शहर की आबो हवा से, यानी शहर के प्रभाव से हमें बचाना होगा और इसको डूबने से बचाना होगा पूरी की पूरी बस्ती को। अपने चेहरे पर संथाल परगना की माटी का रंग, भाषा में झारखंडीपन, भाषा में, भाषा से या फिर पहनावे से हर किसी की संस्कृति का एक प्रभाव होता है जो भाषा के माध्यम से, पहनावे के माध्यम से, रहन सहन के माध्यम से जो है दिखता है। अब कवित्री जो है यही बोल रही है, अपने चेहरे पर जो संथाली समाज है, जो उसकी संस्कृति है और उसकी जो माटी का रंग है, वही संस्कृति का प्रभाव हमें उसको बना कर रखना है और अपने भाषा में जो झारखंडी पना है, यानी हमारे, हमें हमारी संस्कृति को जिंदा रखना है। तो यहाँ पर कवित्री यहाँ पर इन पंक्तियों में बोल रही है कि हमें बचाना होगा, और क्या बचाना है? संथाल परगना की माटी का रंग और भाषा में झारखंडीपन को बचाना है। ओवरऑल हम देखें तो कवित्री यही कहती हैं कि हमें जो, जो संथाली समाज है या आदिवासी समाज है, ये जो है इसकी रक्षा के लिए, उसको उसकी संस्कृति को बनाए रखने के लिए कि वो ख़त्म ना हो जाए वो संस्कृति, उसको हमें जो शहर की आबो हवा है यानी कि उसके प्रभाव से बचाना होगा। और साथ ही यहाँ की जो माटी का प्रभाव है, जिस मिट्टी में पलकर बढ़कर और इसकी संस्कृति को हमने अपनाकर हम जिस संस्कृति में रह रहे हैं वो बहुत ही जो मायने रखती है, मूल्य है, इसका बहुत बड़ा मूल्य है। तो इसको अभी आप थोड़े से फ़ायदे के चक्कर में शहरीकरण में ना फंसकर इस संस्कृति को ख़त्म ना करें या छोड़कर पीछे ना चले आएँ। ठंडी होती दिनचर्या में जीवन की गर्माहट, मन का हरापन, भोलापन, दिल का अक्खड़पन, जुझारूपन भी। अब कवित्री जो है हमें ये बता चुकी हैं कि किस तरीके से जो आदिवासी समाज है वो मेहनत कश होता है, प्रकृति से जुड़ा होता है, सादगी होती है और भोलापन होता है इनमें। तो कवित्री कहती हैं कि ठंडी होती दिनचर्या में, ठंडी होती, ठंडा होना का मतलब क्या होता है? शांत होना या निष्क्रिय होना, निष्क्रिय होना जिसमें कोई क्रिया ना हो, कर्मठता ना हो। तो शहरीकरण के प्रभाव से जो आदिवासी समाज है उसकी दिनचर्या में भी प्रभाव आ रहा है, यानी ठंडी होती दिनचर्या में यानी कि आलस बढ़ना, और जीवन की गर्माहट, जीवन की गर्माहट भी और ठंडी होती दिनचर्या। तो जीवन की जो गर्माहट है, जिसमें जीने की इच्छा है, जिसमें मेहनत है, और मन का जो हरापन है, मन का हरापन, हरापन का मतलब यहाँ पे उत्साह से है, खुशी से है। हरियाली किसका प्रतीक होती है? खुशी का प्रतीक होती है, उत्साह का प्रतीक होती है और आगे बढ़ने का प्रतीक होती है। तो वो मन का हरापन, जीवन की गर्माहट और ठंडी होती जो दिनचर्या है जिससे, जिसकी वजह से आलस बढ़ गया है, और दिलों का जो भोलापन है, यानी आप में जो भोलापन होता है, दिलों का जो भोलापन है, अक्खड़पन यानी किसी भी चीज़ के लिए अकड़ कर खड़ा हो, खड़े हो जाना, और जुझारूपन यानी जूझने की क्षमता। आप किसी फेज़ को फेस कर रहे हैं यानी उससे जूझ रहे हैं, यानी उससे उबरने की क्षमता जो है इनमें ज़्यादा होती है। लेकिन शहरीकरण के प्रभाव से ये सारी क्षमताएँ जो हैं वो ख़त्म होती जा रही हैं और लोग शहरों के प्रभाव में आते जा रहे हैं। तो लेखिका जो है अपने इस समाज को इस शहरीकरण के प्रभाव से बचाना चाहती है। कौन-कौन से? ठंडी होती दिनचर्या यानी कि उनमें वो जो उत्साह है, मेहनत करने की जो क्षमता है वो ख़त्म होती जा रही है, और मन का हरापन, जीवन की गर्माहट, जीवन को जो जीने का उत्साह है जो उनमें, और दिलों का भोलापन, अक्खड़पन, जुझारूपन, ये सब जो है ख़त्म होता जा रहा है। उनके भीतर की जो आग है, भीतर की आग यानी कि जो जोश, भीतर की आग का मतलब होता है जोश, जिससे कि आप अपने जीवन को जीने के लिए एक जोश जो है बना कर रखते हैं कि अभी मुझे जीवन में आगे ये करना है, वो करना है। धनुष, तीर, कुल्हाड़ी आदिवासियों के क्या हैं? ये इनकी संस्कृति का हिस्सा है, पहचान है।
तो भीतर की आग, धनुष की डोरी, तीर का जो नुकीलापन है, कुल्हाड़ी की जो धार है और जंगल की ताज़ा हवा, यानी जो जंगल की ताज़ा हवा है, जंगल की ताज़ा हवा में कब मिलेगी? जब जंगल जो है बने रहेंगे, पेड़ नहीं कटेंगे और जंगल जो जिससे हरा भरा बना रहता है, उस समाज का वहाँ पर रहना, उस संस्कृति का रहना जो है जंगल को बनाए रखना है। नदियों की निर्मलता, यानी नदियों में जो साफ निर्मल मीठा पानी जो बहता है, तो वो कैसे बना रहेगा? जब उन्हें हम साफ रहने देंगे, उन्हें शहरों के प्रभाव में नहीं आने देंगे। पहाड़ों का मौन, पहाड़ों में ऑलमोस्ट बहुत लोग जो है विजिट कर चुके होते हैं और वो इसी के लिए जाते हैं कि वहाँ पे बहुत शांति होती है, प्रकृति का जो नज़ारा होता है देखकर लोगों को शांति मिलती है, सुकून मिलता है। गीतों की धुन, यानी जो सम, आ, जो आदिवासी समाज है उनके जो अपने फोक सॉन्ग होते हैं, गीत होते हैं, वो मिट्टी का सौंधापन, फसलों की लहलहाना, फसलों का लहलहाना, जो ये सब क्या है, जब आदिवासी समाज अपनी संस्कृति को बनाए रखेगा तो वो चीज़ें जो हैं यूं ही बनी रहेंगी। लेकिन अगर वो शहरों में किसी भी लालच वश जाकर शहरीकरण को अपना लेते हैं या शहरों में बस जाते हैं तो ये सारी चीज़ें जो क्या हो जाती हैं, वो ख़त्म हो जाती हैं। तो ये बनी रहे, इसी की कोशिश में जो है लेखिका जो है निवेदन कर रही हैं अपने इस समाज से कि जो शहरों में जाकर जो आप अपनी संस्कृति को भूल रहे हैं, छोड़ रहे हैं, ख़त्म कर रहे हैं, वो बहुत गलत है। नाचने के लिए खुला आंगन, अब बढ़ती हुई जो जनसंख्या है उसके कारण जिस तरीके से लोग पहले खुली परिवेश में रहते थे और किस तरीके से परिवेश का आनंद लेते थे, नाचने के लिए खुला आंगन हो, गाने के लिए गीत हो, हंसने के लिए थोड़ी सी खिलखिलाहट हो और रोने के लिए मुट्ठी भर एकांत हो, और रोने भर के लिए आपको एक एकांत की एकांत जगह भी मिल जाए, तो ये सब बना रहे, इसके लिए भी आपको अपने समाज को छोड़कर जाना जो है बिल्कुल भी सही नहीं होगा। यानी कि जीवन में ये सब चीज़ें जो हैं वो भी आपको पॉजिटिव रखती हैं, सकारात्मक पक्ष आपके जीवन में बनाए रखती हैं। ये छोटी-छोटी चीज़ें जो है लोग नोटिस नहीं कर पाते, पर ये जब तक चीज़ें नहीं होती हैं जीवन आपका जो है बिल्कुल पॉजिटिव नहीं रहता है। आप अच्छा अपने घर वालों के साथ बैठकर अच्छा खा रहे हैं, उनके साथ नाचना गाना नहीं कर रहे हैं, लेकिन गाने सुनकर आप एंजॉय कर रहे हैं, आप अपने आप को हील कर रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें क्या होती हैं, जब आप अपने घर वालों के साथ होते हैं, आप ये चीज़ें जो है अपने दोस्तों के साथ भी कर सकते हैं, लेकिन ये चीज़ें उतना सुकून और आनंद नहीं देती हैं जो आप अपने घर वालों के साथ रहकर कर सकते हैं, आनंद ले सकते हैं, इसका उठा सकते हैं। तो नाचने के लिए खुला आंगन हो, गाने के लिए गीत हो, हंसने के लिए थोड़ी सी खिलखिलाहट हो, यानी आपको मुस्कुराहट कब आएगी? जब आप अपनों के साथ हो और माहौल ऐसा हो और आपके दिल दिमाग में सुकून हो, प्रेम हो एक दूसरे के लिए। रोने के लिए मुट्ठी भर का एकांत मिल जाए। तो ये कब होगा? जब आप अपने समाज और संस्कृति को बनाए रखे रहेंगे और इससे दूर नहीं होंगे। संस्कृ शहरीकरण को अपनाने से आप सिर्फ जीवन को बेकार करेंगे, अपनी संस्कृति को भी समाप्त करेंगे, समाज को भी खराब करेंगे, ख़त्म करेंगे और वो आप बहुत पीछे छोड़ देंगे तो आप शहरीकरण में वो चीज़ का स्वाद नहीं ले पाएंगे जो आप अपनी समाज और संस्कृति से लेते हैं। बच्चों के लिए मैदान हो, पशुओं के लिए हरी हरी घास हो, बूढ़ों के लिए पहाड़ों की शांति हो। आपने देखा है कि लोग रिटायरमेंट के बाद ऐसी जगह पसंद करते हैं कि जहाँ शांति से बैठ के बाकी का जीवन जिया जा सके। पर गाँवों में देखा होगा, ग्रामीण क्षेत्रों में देखा होगा कि पशुओं के लिए खुले मैदान हो जहाँ हरी हरी घासें हो, तो वो भी खुलकर शाम को जो है मैदान में घूम घूम कर हरी घासें खाती हैं, जिससे हमें जो है प्योर दूध मिलता है और वो दूध जो है हमें किस तरीके से प्रभाव देता है, हमारा जीवन कितना जो है हेल्दी रहता है। बच्चों के लिए खुले मैदान हो, आप देख रहे हैं आज के जीवन में लोग मोबाइल में बिजी हैं, मैदानों में खेलना जो है ख़त्म सा हो गया है। ये सारी चीज़ें कब होती हैं? जब आप जहाँ जिस मिट्टी से जुड़े हों वहीं के वहीं बने हों, तो आप इन चीज़ों का स्वाद ले पाते हैं और इन चीज़ों का अनुभव और आनंद भी ले पाते हैं। और इस अविश्वास भरे दौर में, अविश्वास भरे दौर में यानी शहरों में आप देखेंगे कि लोग किसी पर विश्वास ही नहीं करते हैं। अगर आप सच्ची में मुसीबत में हैं, आप किसी से थोड़े पैसे उधार मांगते हैं तो अविश्वास इतना बढ़ गया है कि लोग जो है उस अविश्वास के कारण आपकी मदद नहीं कर पाते हैं, क्योंकि इस तरीके का भ्रष्टाचार जो है, लूट खसोट जो है बढ़ गई है। तो ये अविश्वास पनपा रहा है और शहरों में यही अविश्वास पनप रहा है और वहीं पे आगे बढ़ता भी जा रहा है। लेकिन जब ग्रामीण क्षेत्र हैं और ग्रामीण क्षेत्र को यहाँ पर आप देखेंगे तो उनमें आपसी विश्वास, समाज में एकता अभी भी बनी हुई है। लोग अपने जीवन को बड़ी सरलता से, सादगी से और विश्वास के साथ जी रहे हैं। तो इस अविश्वास के दौर में, यानी ऐसा दौर चल रहा है जहाँ पर कोई किसी के ऊपर विश्वास नहीं करता, थोड़ा सा विश्वास और थोड़ी सी उम्मीद और थोड़े से सपने आओ मिलकर बचा लें कि इस दौर में भी बचाने को बहुत कुछ बचा है अब भी हमारे पास। कवित्री निवेदन करती है कि इस दौर में भी हम बहुत कुछ बचा सकते हैं अगर हम अपनी समाज और संस्कृति से जुड़े रहें। आज के टाइम में भी हम बहुत कुछ बचा सकते हैं, अभी भी हमारे पास बहुत कुछ है बचाने को, और आओ मिलकर ये चीज़ें बचा लें, सेव कर लें इन्हें, जिससे कि इस अविश्वास के दौर में भी हम थोड़ा सा विश्वास और उम्मीद और सपने बनाए रखें, जिससे कि हमारे जीवन का उत्साह, आनंद ख़त्म ना हो और ना ही हमारे समाज को और संस्कृति को कोई नुकसान पहुंचे। तो इस तरीके से कवित्री ने बहुत ही आसान भाषा में एक लेख के, अपनी कविता के माध्यम से एक बहुत बड़ा मैसेज दिया है कि किस तरीके से हमको अपने आ, समाज, संस्कृति प्रकृति, भोलापन, सादगी, विश्वास, उम्मीद, सपने, आंगन, हंसी, ये सारी चीज़ें हम बनाकर रख सकते हैं अभी भी। तो लेखिका ने अपने जीवन परिचय, लेखिका का जीवन परिचय पढ़ते हुए ही हमने जब ये बातें पढ़ी कि लेखिका ये जान चुकी है कि लोग थोड़े से फ़ायदे के लिए अपने समाज संस्कृति को भूल जाते हैं और शहरों में जा बसते हैं और उसकी वजह से वो इन सब चीज़ों से अछूते रह जाते हैं। ये सब चीज़ें जो हैं हमारी बेकार होती यानी विलुप्त होती जा रही हैं, ख़त्म होती जा रही हैं। इसको भी बना के रखें, यानी कि आप सामंजस्य बना कर रखें और इस तरीके से आप अभी भी इस दौर में, अविश्वास के दौर में भी जो है इन चीज़ों को बचा कर रख सकते हैं। और इसी के लिए कविता का शीर्षक उन्होंने ये लिखा है, Aao Milkar Bachaye. तो यहाँ पे उन्होंने अपनी प्रकृति और संस्कृति की सुरक्षा की बात नहीं कही है, बल्कि अपने सादगी, विश्वास, उम्मीद, सपने, भोलेपन को भी बचाने की उन्होंने पूरी पूरी कोशिश की है और संदेश देने की कोशिश की है। I hope कि आपको ये कविता यहाँ पे बहुत अच्छी तरीके से समझ में आई होगी और हेल्प कर रही है, यूज़फुल लग रही है, तो ज़रूर लाइक कर देना वीडियो को, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे कि टाइमली अपडेट्स मिल सके।